तो अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज मेरे दस हज़ार सब्सक्राइबर हो चुके हैं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा है। दस हज़ार हुए तो एक लाख भी बहुत जल्दी हो जाएंगे। मेहनत करते जाएंगे और आप ऐसी सपोर्ट मुझे करते जाइए। तो उसके खुशी में मैं केक तो नहीं काटूंगी कि दस हज़ार की खुशी में मैं खाना बना रही हूँ और बच्चे लोग को बुलाकर खिला दूंगी। तो चलिए फिर यहाँ पर और खाना बना रही हूँ मैं आज Khawaja साहब के नाम पे, और ये खाना बनाकर मैं गरीबों को खिलाऊंगी। तो ये देख सकते हैं मैं कुछ चार किलो के इतना मैं खाना बना रही हूँ, चार किलो के इतना। तो मैंने टोप गर्म हो चुका है और उसके अंदर डाल दी हूँ मैंने प्याज, आप देख सकते हैं। और प्याज हो रही है लाल। अब इसके अंदर हम डालेंगे ये खड़े गरम मसाले। तो चलिए गाइस, ये है लौंग, इलायची, दालचीनी, शाहजीरा और जीरा। तो ये चलो ये खड़े गरम मसाले हमने इसमें डाल दिए। और मैंने तेल ली हूँ इसके अंदर पौना किलो, चार किलो के कुछ थोड़ा सौ ग्राम कम है चावल चार किलो में, तो मैंने अंदर पौना किलो मीठा तेल डाली हूँ। तो अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट। तो नौशीन अदरक लहसुन दो बेटे। और ये हरी मिर्ची है जिसको हमने चीर मार दिए थे, तो ये हरी मिर्ची इसके अंदर डाली हूँ। यह हरी मिर्ची एक मुट्ठी भरकर हरी मिर्ची है और अपने टेस्ट के हिसाब से ली हूँ मैं, और आप भी आपके टेस्ट के हिसाब से ही लेना, जितना मुझे टेस्ट लगता वो हिसाब से ली हूँ मैं। चूल्हे के पास बैठने से कितना मतलब गर्मी हो रही, पसीना आ रहा। तो इसके अंदर गाइस हमने डाले थे पहले भी अदरक लहसुन, मैंने गोश्त के अंदर इतना बड़ा अदरक लहसुन मैंने डाली हूँ। और इस बार मैं बना रही हूँ बिना हल्दी डाले हुए, तो मैं हल्दी बिल्कुल नहीं डाली हूँ गाइस। क्यों? क्योंकि हल्दी से मेरा हर पुलाव यानी कि पीला बनता है। कोई पुलाव मैं लाल वाला भी बनाती हूँ कलर डाल के, और हल्दी से हमारा पीला बनता। तो इस बार मैं पुलाव बनाने जा रही हूँ मटन का, तो वाइट वाला। उसके अंदर मैं ज़्यादा तो टमाटर नहीं डालूंगी, फिर टमाटर से कलर आ जाएगा। तो कलर के वजह से मैं थोड़े से ली हूँ, ये पाव किलो से थोड़े दो ज़्यादा है, पाव किलो है और उसके ऊपर दो है टमाटर। तो ये देख सकते हैं टमाटर भी हम इसमें डाल देंगे। तो चलिए गाइस, ये मटन को तो मैंने दोपहर में तीन बजे नहीं चार नमाज पढ़ के उठी। तो चलिए गाइस, मैंने मटन को तो पाँच बजे उबाल कर ले ली थी हूँ, क्योंकि टाइम लगेगा। तो मैंने ये काट कूटने के बाद फिर अभी बैठी हूँ। अभी टाइम कितना हो रहा है, साढ़े सात बज रहे। तो मटन मैंने दोपहर में ही उबाल के रख दी थी, यानी दोपहर में नहीं, शाम में पाँच बजे उबाल दी थी मैंने। उबाल के फिर मैं गई दुकान पे, जो भी है हरे मसाले हैं, खड़े गरम मसाले, वो सब जाकर लेकर आई।
ये इसका भी पतला मतलब जाड़ा ही है, पतला नहीं है, फिर भी दाग लग रहा। गर्म होती है इतनी मेरी चूड़ी गर्म हो रही ना गाइस, मेरी पूरी चूड़ी गर्म हो रही है। और ये लोखंड की है और ये कांच की है, तो लोखंड वाली से मुझे बहुत चटके लग रहे जोर जोर से। तो अब मैं ये अंदर वाली बहुत फिटिंग है, अब मैं निकाल भी नहीं सकती चूड़ी। तो अब इसके अंदर डाल देंगे हम मटन। तो चलो बिस्मिल्लाह बोलकर मैं मटन डाल रही हूँ। इतना जाड़ा पेंदा है गाइस इसका, फिर भी ना। तो चलिए गाइस, मैं तो हरी मिर्ची मेरे दिमाग से ही निकल गया, पहले शुरू मुझे हरी मिर्ची डालना था, कोई बात नहीं, अभी भी तो अंदर पानी नहीं है बिल्कुल भी। तो ये हरी मिर्ची भी हम पिसी हुई इसके अंदर डाल देंगे। तो मैंने एक मुठ मैंने सौ ग्राम हरी मिर्ची पेट चीर कर डाली हूँ और डेढ़ सौ ग्राम हरी मिर्ची पीस कर ली, यानी कि तीनों मिला के पाव किलो में थोड़ी सी कम ली हूँ मैंने। हमेशा मैं गाइस लाल मिर्ची की बुक्की डालती हूँ तीखे वाली, और अक्खी लाल मिर्ची डालती हूँ, मतलब अक्खी हरी मिर्ची डालती हूँ और लाल मिर्ची की बुक्की तीखी वाली डालती हूँ। पीस कर मैं कभी नहीं डालती हूँ। आज मैं खाना बना रही हूँ हरी मिर्ची पीसा हुआ, यानी कि पीस कर भी डाली हूँ और अक्खी भी डाली। लाल मिर्ची मैंने इसलिए यूज की, मैंने इसलिए नहीं ली क्योंकि खाना हो जाएगा लाल और मुझे बनाना है वाइट पुलाव, तो यही वजह के वजह से इसीलिए मैंने अंदर लाल मिर्ची नहीं डाली। और हमेशा मैं लाल मिर्ची का ही खाना बनाती हूँ और हरी मिर्ची अच्छी डालती हूँ। तो चलिए फिर इसके अंदर कोतमीर ली हूँ इतनी सी और इतनी इतना पुदीना, एक मुट्ठा भर के पुदीना, एक मुट्ठा भर के कोतमीर। अब इसके अंदर ये भी डाल देंगे। बहुत ही इजी है पुलाव बनाना, इतना जबरदस्त बनता ना पुलाव गाइस। ये जो मैं गांव का बना रही हूँ बहुत जबरदस्त, बहुत टेस्ट हमारे गांव का पुलाव तो वो यही है। और आप बहुत इजी है, ज़्यादा अवघड़ नहीं है। और जिसको हमारे गांव का पुलाव खाना है तो वो ये वीडियो देखकर बना सकते हैं। और इसके अंदर ना चक्री फूल है, मैंने चक्री फूल, जावित्री का फूल मैंने बिल्कुल नहीं डाली। इसके अंदर तेज पत्ता भी नहीं डाली। मेरे गांव में जो खाना बनता उसमें तेज, जो गांव का हमारे पुलाव बनता ना तो उसके अंदर तेज पत्ता नहीं डालते, उसका टेस्ट अलग होता। और ये लौंग, इलायची, दालचीनी, जीरा और शाजरा, ये सिर्फ पांच चीज़ें ही पिसे हुए, ना इसमें जावित्री है, ना चक्री फूल है, ना तेज पत्ता है, ना काली मिरी है। मसाला इतना डाली हूँ चार किलो खाने में।
खड़े मसाले भी वो ही गए और जो मैंने पीसी थी। सात नींबू का रस, मैंने सात नींबू ली हूँ, उसका रस निकाल चुकी हूँ। ये देख लिया, मैं छान रही हूँ, मेरी बेटी फिर भी मैं छान रही कि उसका एक भी बीज हमारे खाने में आता तो कड़वा दिखता खाना, तो इसके लिए मैंने भी छान ली और मेरी बेटी ने भी छान कर दी। अभी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ आधा लीटर का गिलास है ये, आधा लीटर मैं पानी डालूंगी और पूरा इसको मैं दस मिनट स्लो आंच पर पकाऊंगी, यानी कि दस मिनट स्लो धीमी आंच पर हमको बनाना है कि हमारी बोटी में पूरा टेस्ट आ जाए, मसाला भी अच्छे से गल जाए और उसका तेल छूट जाए और बोटी में टेस्ट आए। हम जैसा ही मसाला भूनकर अंदर पानी डाल देते, तुरंत ही चावल डालते तो बोटी में टेस्ट नहीं आता। पूरा इसको दस मिनट पकाऊंगी पानी डालकर। ये देख सकते हैं स्लो आंच कर चुकी हूँ। अब इसमें पकते रहेगा जब तक मैं क्या करूंगी, चावल को चून लूंगी। चावल में अगर से चूहे की लेंडी आ जाती है या कुछ कचरा रह जाता जो भी है, तो मैं इसको अच्छे से साफ कर लूंगी। तो फिर मैं आपको चावल साफ करे बाद ही मिलूंगी। तो चलिए गाइस, इसके अंदर मैं डाली हूँ पानी। चलिए गाइस, इसके अंदर मैंने चार किलो चावल डाली, तो वही हिसाब से मैं नमक भी डाली हूँ। बिस्मिल्लाह, एक चार, मैंने चार चम्मच डाली हूँ। अगर से मुझे कम लगता तो फिर मैं वापस से डालूंगी। और अब इसके अंदर और मैं पानी डाली हूँ। ये देख सकते हैं मैंने पानी डाल दी हूँ। अब इसके अंदर हम डालेंगे गाइस चावल धोकर, जब तक इसको उबाल आएगा तो जब तक हम चावल धोकर लेकर आएंगे, फिर चावल के साथ में भी पानी थोड़ा तो जाता ही है, तो फिर उसके बाद देखेंगे कि और पानी लगता तो डालेंगे, अगर से नहीं लगता तो नहीं डालेंगे। तो अब इसके ऊपर मैं प्लेट ढाप दे रही हूँ। बहुत स्लो पर बनाने के बाद भी ये चावल को नीचे से दाग लग रहा था मसाले को, तो मैंने तुरंत अभी टोप उठाई और उसके नीचे लोखंड का तवा रखेगा इसमें। तो चलिए गाइस, इसके अंदर मैंने पाव किलो मसूर की दाल भी डाली हूँ। और हमको मसूर की दाल के बिना पुलाव में को बिल्कुल मतलब उतना टेस्ट नहीं आता, बिना मसूर की दाल का मैं वो अखनी पुलाव खा लेती हूँ, पर जितना मेरा ये पुलाव से पेट भरता, मतलब अखनी पुलाव से नहीं भरता। तो इसके लिए ये, और मैंने ग्यारहवीं शरीफ में जो लंबे बासमती जो शादी में चावल डालते वो लेकर आके बनाई थी, तो बहुत पसंद भी आई। लेकिन बच्चे लोग ने बोला अम्मी वो घड़ी घड़ी वो चावल नहीं खाए जाते, ये वाले लेकर आना। तो मैंने ये लेकर आई हूँ कोलम, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे और एकदम बारीक बारीक चावल है। देखो गाइस।
दो चार दो चार दो चार।